नमस्कार आप देख रहे हैं एक News24 और मैं हूँ वरीशा आपके साथ पापा बच्चों के सुपर हीरो होते हैं बच्चों की जिंदगी में पापा की जो जगा है वा कोई नहीं ले सकता है पापा एक ऐसे इंसान है जो बारिश में छाते की तरह और धूपे पेड़ की तरह बच्चों के हर मुश्कल से बचाए रखते हैं उन्हें प्रोटेक्ट करते हैं पिता की इसी समर्पन और प्रेम को सम्मान देने के लिए उन्हें थैंक्यू कहने के लिए हर साल जून के तीसरे रविवार के दिन Father's Day मनाया जाता है इस साल यह दिन 16 जून को मनाया जा रहा है पापा अपने बच्चों के लिए कितना कुछ करते हैं और साथ ही जाने अंजाने में बच्चों को जीवन की वो बाते बता देते हैं जो बच्चे सिर्फ अपने पिता से ही सीख सकते हैं इन में सबसे पहली जिम्मेदारी से ना भागना है चाही सामना कितनी ही बड़ी मुश्किल से क्यूं ना हो पापा ऐसे शक्त हैं जो मुश्किलों से नहीं भागते हैं घर में चाहे कितनी ही विक्त कमाते हैं हो लेकिन सबसे ज्यादा जिम्मेदारिया बिना कहे ही पापा अपने सिर पर उठाए रखते हैं बच्चे ही नहीं बलकि अपनी पतनी अपने माता पिता भाई बहन और कई बार अनरिश्टदारों का भी जिम्मेदारी तक पापा अपने कंदों पर ले लेते हैं, स्थिती कुछ भी हो लेकिन पापा इन जिम्मेदारियों से कभी भागते नहीं है तो दूसरा है सुनने वाला इंसान बनाने वाले हम अकसर ही देखते हैं कि कितना ही चुटकुले इस बात पर बनाते हैं कि मम्मी सिर्फ बोलती ही रहती है और पापा चुंते जाते हैं लेकिन पापा की यही आदत है जो ममी और पापा के रिष्टे में बैलन्स लाती है एक व्यक्ति बोलने वाला हो तो दूसरा सुनने वाला बनना पड़ता है ममी की टेंशन और तनाव को पापा ध्यान से सुनते हैं और ममी की रहत की सांस लेपाती हैं क्योंकि उन्हें सुनने रोल मॉडल बनना पापा के उपर इस बात की भी जिम्मेदारी रहती है कि बच्चों की उनसे बहुत सी आकांचाय हैं जो उन्हें पुरी करनी हैं और साथ ही जिसे देखकर बच्चे हर मुश्किल से पार पाना सीख सकें बच्चे पापा को रोल मॉडल की तरह देखते हैं पापा अपने बच्चों की हर एक अच्छा रोल मॉडल बनने के लिए अपने जी जान से लगा देते हैं चोथा है निस्वार्थ का भाव जब भी पापा की साथ कहीं जाकर उनसे कुछ मांगा जाए तो पापा अपने बच्चों को चाहे दिला देते हैं लेकिन अपने कुछ नहीं लेतें या बार बार नहीं बलकि हर बार ही की बात है अगर पिता 900 की जूते लेते हैं तो बच्चों को 2000 के पहनाते हैं उनका यह निस्वार्थ यानि Selfless जो भाव है उन्हें अलग बनाता है पापा की यह आदत होती है कि उन्हें लगता है कि वे दुनिया का कोई भी काम कर सकते हैं उनका यह confidence ही घर पर हो या बाहर वो हर काम को अपने हाथ में ले लेते हैं पापा की इन कामों को खुद करते हैं और कई बार काम ना आते हुए भी करते करते सीख जाते हैं इससे बच्चों में भी यह confidence आता है और वे किसी भी काम को लेकर कर सकते हैं और इसलिए किसी experiment से डरते नहीं हैं तो इसी तरह बेटी के lieutenant बढ़ने पर भी पिता की खुशी और गर्व से चौरा सीना हो जाता है या एक ऐसा अनोखा पल है जिसके बारे में शब्ध हमेशा कम ही पर जाएंगे आपको इस तस्वीर में जो दिखा रहे हैं बेटी के lieutenant बढ़ने पर पिता की खुशी को साफ देखा जा सकता है lieutenant एकता नेगी ने आर्मी एयर डिफेंस कोर के कमिशन मिला है इस तस्वीर के गर्वित पिता अपनी बेटी lieutenant एकता नेगी को सलाम करते वे दिखाई देते हैं तो फिलाल इस वक्त की खबर में इतना ही ऐसी तमाम खबरों को देखने के लिए आप देखते रहें एक News24 को हमारा Facebook पेच को लाइक करें और YouTube चानल एक News24 को सब्सक्राइब करें धन्यवाद